नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर हमारे YouTube channel B RoBoCo में। दोस्तों, जैसा कि हमने आपसे वादा किया था कि हम आपको ज्योग्राफी के कुछ ऐसे लेक्चर्स देने वाले हैं जहां पर जो भी कंटेंट हम आपको देने वाले हैं वैसा कंटेंट आपको पूरे यूट्यूब पर कहीं पर भी नहीं मिलने वाला। ये एक बहुत ही प्रीमियम कंटेंट है जो हम आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करवा रहे हैं। तो वीडियो को पूरा देखें, हम फिर आपसे एक ही बात कहना चाहेंगे, वीडियो को पूरा देखें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों का शेयर करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज के इस टॉपिक में हम बात करने वाले हैं फॉल्स ऑफ रिवर के बारे में। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे दोस्तों को डाउट रहता है कि कौन सी नदी कहाँ गिरती है, कहाँ जाती है, क्या होता है। उन सभी को आज हमने एक ट्रिक में बिल्कुल पिरो दिया है और बहुत ही आसान सी ट्रिक है। सबसे पहले ट्रिक को ही जान लेते हैं। वो ट्रिक है क्या? सबसे पहले ट्रिक है, स्वर्ण ब्राह्मण महान होते हैं, गोद लेते हैं कृष्ण को, पेन होने पर डॉक्टर कावेरी बैग लेकर आई। जी हाँ दोस्तों, ये ट्रिक है। ये किन नदियों की ट्रिक है, क्या होगा, इसके बारे में अभी तुरंत बात कर लेते हैं। देखिए, सबसे पहले हमने कहा स्वर्ण ब्राह्मण, तो स्वर्ण से कौन सी नदी है भाई? स्वर्ण रेखा नदी है। ब्राह्मण, ब्राह्मण से कौन सी नदी है? ब्राह्मणी। और ब्राह्मण से ही न समझ में आ रहा है कौन सी नदी है? ब्रह्मपुत्र। ठीक है, अब सबको पता है कि ब्रह्मपुत्र जो नदी है ना, ये कहाँ गिरती है भाई? या फिर ऐसे भी याद रख लो कि ब्राह्मण से क्या आ रहा है? ब्राह्मणी, ब्राह्मण से ही आ रहा है ब्रह्मपुत्र, और बा से ही मिल जाएगा आपको बंगाल की खाड़ी। कौन सी भाई? बंगाल की खाड़ी। अब जो बंगाल की खाड़ी है, क्या है भाई? बंगाल की खाड़ी। यानी ये जो पूरी ट्रिक मैंने अभी आपको बताई है ना, कौन सी ट्रिक बताई है? ये जो पूरी एक मैंने अभी आपको हाल फिलहाल में ट्रिक बताई है ना, कौन सी? कि स्वर्ण ब्राह्मण महान होते हैं, गोद लेते हैं कृष्ण को, पेन होने पर डॉक्टर कावेरी बैग लेकर आई। ये पूरी की पूरी जो ट्रिक है बेस है किस पर? ये जो पूरी ट्रिक है बेस्ड है बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियों के ऊपर। ठीक है, तो कौन कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी में गिरती है? तो हमने देखा स्वर्ण, स्वर्ण रेखा नदी, ब्राह्मण से ब्राह्मणी नदी और ब्रह्मपुत्र नदी। महान, महान से कौन सी नदी है भाई? महानदी। गा से कौन सी नदी है? गंगा। और गा से ही कौन सी नदी है? गोदावरी। का से कृष्ण से कौन सी नदी है? कृष्णा नदी है। पेन से कौन सी नदी है? पेन्नार या पेन्नरू, कुछ भी कह लो। और कावेरी, सीधे सीधे समझ में आ रहा है कावेरी। और बैग से कौन सी नदी है? बैगई। तो देखो हमने जो है इस तरह से इतनी सारी नदियां डिस्कस कर ली, इतनी सारी नदियां हैं जो कि सिंपल कहाँ गिरती हैं? बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं। अब आज के बाद अगर कभी भी कह दे कि कौन सी नदी कहाँ गिर रही है, तो केवल एक ट्रिक याद रखनी है, क्या? स्वर्ण ब्राह्मण महान होते हैं, गोद लेते हैं कृष्ण को, पेन होने पर डॉक्टर कावेरी बैग लेकर आई।
स्वर्णरेखा नदी, ब्राह्मणी नदी, ब्रह्मपुत्र नदी, महानदी, गंगा नदी, गोदावरी नदी, कृष्णा नदी, पेन्नार, कावेरी, बैगई, ये सारी की सारी नदियां कहाँ गिरती हैं भाई? बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं। थोड़ा सा इनके डिटेल्स अगर ले लें तो डिटेल्स में ये देखो, मैंने इनको इंडिया के मैप पे भी थोड़ा सा दिखाया हुआ है कि क्या सीन है कि जो गंगा नदी है, आप देखो गंगा नदी 2525 किलोमीटर की सबसे बड़ी नदी है, ठीक है। इस स्वर्णरेखा 395, ब्राह्मणी ब्रह्मपुत्र 2900 ओवरऑल इसकी लेंथ है, लेकिन इंडिया में केवल और केवल 916 किलोमीटर इसकी लेंथ है। 815 से 850 किलोमीटर, गोदावरी 1465 किलोमीटर, कृष्णा 1401 किलोमीटर, पेन्नारू पाँच सौ five ninety seven kilometre, Kaveri 800 है और बैगई 258 किलोमीटर है। तो आपने बस इतना ध्यान रखना है कि जो इनमें सबसे लंबी जो नदी है ना वो कौन सी दिख रही है आपको? गंगा दिख रही है। और अगर प्रायद्वीपीय भारत में आ जाए, कहाँ आ जाए भाई? प्रायद्वीपीय भारत में आ जाए तो आपको देखो एक नदी कौन सी बेहतरीन दिख रही है, एक दिख रही है गोदावरी और एक दिख रही है कृष्णा नदी। ये दो नदियां हैं जो कि कैसी हैं भाई, काफी बेहतरीन नदी हैं। एक गोदावरी है और एक क्या है, कृष्णा है। प्रायद्वीपीय भारत की मुख्य नदियां हो सकती हैं, ठीक है। तो अधिकांश आप अगर देखो ना, इंडिया का मैप देखो ना, तो ये इस वाले पोर्शन से, किस वाले पोर्शन से भाई, इस वाले पोर्शन से हल्का सा थोड़ा सा उठा हुआ है, उठा हुआ है। तो जो सारी नदियां हैं ना, मोस्टली नदियां कहाँ भाग, कहाँ की ओर भाग रही हैं, मोस्टली नदियां किस ओर भाग रही हैं, इस ओर भाग रही हैं। किस ओर? बंगाल की खाड़ी। इस तरफ क्या है भाई, बे ऑफ बंगाल है, बंगाल की खाड़ी की ओर भाग रही हैं। लेकिन दो नदियां ऐसी हैं, दो नदियां ऐसी हैं, एक का नाम है नर्मदा और एक का है ताप्ती, जो कि यहां से कहीं निकलती हैं, मध्य प्रदेश के आसपास से निकलती हैं, ठीक है, और कहाँ जाती हैं, अरब सागर की ओर जाती हैं। हम कैसे याद रखेंगे ये सब, आपको बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। कौन सी नदी कहाँ जा रही है इसको अभी मैं आपको ट्रिक के माध्यम से बताता हूँ। सबसे पहले हमने जो ट्रिक देखी है वो देख ली हमने किसकी भाई, बंगाल की खाड़ी की। आ जाओ भाई, अब अब देख लेते हैं किसकी, अरब सागर में गिरने वाली नदियां। क्या है भाई ट्रिक, अरब सागर में गिरने वाली नदियों की ट्रिक देख लेते हैं। क्या है ट्रिक, बड़ी आसान सी ट्रिक है। क्या है कि सालू की माँ, क्या है भाई, सालू की माँ भानमती सोजा, बस इतनी सी ट्रिक है। क्या है इसमें भाई, सालू से, सा से क्या है, साबरमती नदी हो गई, लू से क्या है, लूनी नदी हो गई, माँ से क्या है भाई, माही नदी हो गई, भा से क्या है, भारत पूजा नदी हो गई, ना से कौन सी है, नर्मदा, माँ से कौन सी है, मांडवी, ता से कौन सी है भाई, ताप्ती, और सा से कौन सी है, सिंधु, और जा से दो नदियां, जाखम कह लो और झेलम कह लो।
ठीक, तो देखो नर्मदा और ताप्ती नदी आ गई, ये सारी की सारी जो नदियां हैं, नर्मदा ताप्ती की बात नहीं कर रहा, साबरमती, लूनी, माही, भारत पूजा, नर्मदा, ताप्ती, मांडवी, सिंधु, जाखम, झेलम, ये सारी की सारी नदियां कहाँ गिर रही हैं? सारी की सारी नदियां अरब सागर में गिर रही हैं। इसका साफ साफ मतलब है कि ये किस ओर बह रही हैं भाई? पश्चिम की ओर बह रही हैं। अब अरब सागर में जो नदियां गिरती हैं ना, वो दो तरीके से गिरती हैं। पहला जो पार्ट है, दो तरीके से कैसे गिरती हैं, एक गिरती हैं भाई जीओसी, गल्फ ऑफ कॉम्बैट होते हुए, खंबात की खाड़ी से होते हुए। तो खंबात की खाड़ी से होते हुए कौन कौन सी नदियां गिर रही हैं? तो वह साबरमती, माही, नर्मदा और ताप्ती, ये जीओसी होते हुए गिरती हैं। ठीक, और मिक्सिंग होते हुए गिरती हैं तो आपकी झेलम, सबसे पहले जो झेलम है वो सतलज के साथ मिक्स हो जाती है, सतलज के साथ मिक्स होती है, और सतलज आगे चल के किस में मिक्स हो जाती है? चिनाब में। चिनाब आगे चल के किस में मिक्स हो जाती है? सिंधु में। और सिंधु नदी गिरती है फिर सीधे जाके किस में भाई? अरेबियन सागर में या अरेबियन सी में। ठीक है, इतनी बात क्लियर हो गई। इसके बाद देखो भाई, लूनी नदी कहाँ की फेमस नदी है? लूनी नदी का उद्गम कहाँ से है? राजस्थान से है। राजस्थान में भी देखो कहाँ से है? अरावली के पश्चिमी ओर से, अरावली जो पहाड़ी है ना उसके पश्चिमी ओर से, पश्चिमी ओर से कौन सी नदी निकलती है? लूनी से। और ये जाके कच्छ के रन में क्या हो जाती है? खत्म हो जाती है। अब भाई कच्छ के रन में क्यों खत्म हो जा रही है? क्योंकि जो कच्छ का रन वाली जो लोकेशन है ना, वहाँ की जो मिट्टी है बहुत ज़्यादा क्या है भाई? खारी है। खारी है तो पानी सोख लेती है, ज़्यादा बड़ी नदी है नहीं लूनी, तो बस यहीं पर होके जाती है खत्म। जबकि अब ये ध्यान देना है क्या, अरावली के पश्चिम पर लूनी नदी है, लेकिन अरावली के पूर्व से कौन सी नदी निकलती है भाई? बनास नदी निकलती है। अरावली के पश्चिम से कौन सी नदी निकलती है? लूनी, पश्चिमी लूनी, पश्चिमी लूनी, पश्चिमी ओर से लूनी, और पूर्व से कौन सी निकलती है? बनास निकलती है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट था जो कि हमने क्या कर लिया भाई, डिस्कस कर लिया। इसके बाद देख लेते हैं भाई प्रायद्वीपीय भारत के बारे में कुछ अपडेट है जो मैंने आपके लिए निकाल के रखी हुई है। क्या है प्रायद्वीपीय भारत के बारे में अपडेट? कि जो प्रायद्वीपीय भारत है का दक्षिणम भारत, प्रायद्वीपीय भारत मतलब जो दक्षिण साउथ वाला है ना, वहां पे जो मेन नदियां कौन सी हुई भाई? देखो नर्मदा ताप्ती हो गई, और कौन सी है? गोदावरी है, कृष्णा है, महानदी है, ठीक है, कावेरी है, पेन्नार है, वैगई है, दामोदर है, ब्राह्मणी है, ठीक है। तो अभी अभी पहले ही मैंने आपको बताया प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? गोदावरी। दूसरे नंबर पे कौन सी है? कृष्णा। और तीसरे नंबर पे कौन सी है? कावेरी। कावेरी नदी के बारे में क्या याद रखना है भाई कि कावेरी नदी पता है कैसी नदी है? ये नदी पे क्या ना हमेशा इस नदी पे हमेशा ही हमेशा जल की मात्रा भरी रहती है, मतलब कभी भी जल की मात्रा कम नहीं होती है। इसलिए कावेरी कहती भी है कि जब मैं हूं ना तो कोई वरी करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मेरा नाम ही क्या है, कावेरी नाम है। तो I hope so ये सारी चीजें हमने क्या करी हैं, डिस्कस कर ली हैं बहुत ही आसान तरीके से। बहुत ही टफेस्ट टॉपिक को हमने क्या किया है, डिस्कस कर लिया है। बस आपको दो ट्रिकें याद रखनी है और दो ट्रिकों के माध्यम से ही आप क्या कर लोगे, पूरा फॉल्स ऑफ रिवर को अच्छी तरह से समझ लोगे। I hope so आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, डेफिनेटली अपने दोस्तों का शेयर करें और मिलते हैं ऐसी अगली इंफॉर्मेटिव वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।